हेलो फ्रेंड्स आज हम बनाएंगे रवा केसरी इससे बनाने के लिए हमें चाहिए शक्कर आधी कटोरी और तीन हारी लाइची एक कटोरी सूजी दूद में भीगोय केसर काजू के टुकड़े और किश्मिश और गी अब इसे बनाते हैं सबसे पहले हम गी लेंगे अब इसमें हम काजू के टुकड़े और किश्मिश थोड़ा सा भून लेंगे काजू के टुकड़े और किश्मिश भून चुके अब इसे निकाल लेते हैं अब इसमें हम सूजी डालेंगे और इसे भी हमें आच्छे से भून लेना है इसमें मैंने हरी इलाइची तीन डाली है इसमें आप इलाइची का पाउडर भी डाल सकते हैं अब सूजी अमेरी हो जुके अभी इसमें घरम पानी डालेंगे पानी को थोड़ा सूपने के बाद ही हम इसमें शुगर डालेंगे अब इसमें हम शुगर डालेंगे मैंने इसमें शुगर डाली है अगर मीठा बहुत ज़्यादा पसंद है तो आप इसमें शुगर बढ़ा सकते हैं मैंने मीडियम मीठा रखा है अब इसमें हम दो मिनिट के लिए धकन लगा के रखेंगे और इसे कम आज पर ही बनाना है अब इसमें हमने जो केसर दूद में भीगो के रखेते हो डाल देते हैं और काजू के टुकड़े और किश्मिश भूम ली ती वह भी डाल लेते हैं और थोड़ा सा गी अब इसे हम आज चैसे मिक्स करेंगे और इसे भी हमें दो मिनिट के लिए धकन लगा के रख देना है अब हमारा रवा केसरी रेडी है इसमें केसर का रंग भी आ चुका है देखे इस तरह से आप घर पे बना कर देखिए अब आप आप पार रिए ठैक्स पो ओर जिए को आप प्रैक्सरण का उर्ड़ का आप